मेरे प्यारे दोस्तों भारत की प्रथम महिला IPS ऑफिसर किडन बेदी ने भी मोधी की सरक्षा को लेकर बहुत बड़ी बात कही है उन्होंने कहा कि सेक्योर्टी बीच किसलिए था कि अब तो रिमोट कंट्रोल से भी बम चल सकते हैं पकिस्तान से ज्यादा दूर नहीं थे उधर से भी खत्रा और अंदर से भी खत्रा मैंने सोचा कि ऑफिसर कहा है तुमने SP को सस्पेंट किया तो DM को सस्पेंट क्यों नहीं किया तुम लोग अपसेंट क्यों हो अपनी मर्जे से अपसेंट हो या तुम्हें किसी ने कहा है तो फिर किसने कहा है वहाँ पुलीस वाले चाय पी रहे थे चाय कैसे पी सकते हैं उन जिम्यवारी डीजीपी चीफ सेकेर्टरी दोनों की है परधान मंत्री देश के नंबर वन सीटीजन है परसिडेंट के बाद ये बहुत ही खतरनाग बात है कि और इंडिया सिविल सर्विस किस लिए है सुरक्षा रूंस के लिए ये सारी चीज़े फेल होगी तो कि लिए सर्फ कुर्षिया मोटी-मोटी तंखा लेने के लिए सारे मिलकर देश को चला रहा है तो तुम कौन होते हो देश को खत्रे में डालने वाले उधर अखलेस यादम नेवी परधान मंत्री पर तंज कसा है, उन्हों ने कहा कि मुझे पंजाब के लोगों और किसानों से अपील है कि उन्हें मंज तक जाने देते, मंज पर जाते और खाली कुर्सियाद देखते हो तो अच्छा लगता उनको, उन्हें खाली कुर्सियों पर भी भासन देना चाह और किस डर से प्यम का रास्ता रोकने का सरयंत्र कर रही थी इनसे पर आपकी क्या राय है वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब को